आपने अब तक कई सारी मूवीज देखोगी आप कितनों के साथ गए होगे मूवी देखने लेकिन क्या आपने कभी सोचा है आखिर ये मूवीज पैसा कमाती कैसे इनके पैसा आता कैसे इतने बड़ी-बड़ी मूवीज बनाती है लोग इतना तकड़तर अड़ेस्टंट कराने के लिए इतना सब कुछ कराने के लिए आखिर पैसा कहां से आता है तो आज की वीडियो में हम आपको यही बताएंगे कि आखिर पैसा कहां से आता है मूवीज बनाने के लिए डारेक कुछ हिस्सा प्रडियूसर और डिस्ट्रिबूटर को जाता है जिससे जो मूवीज वाले होते हैं वो पैसे कमाते हैं और अच्छी अच्छी फिल्म तो इससे बहुत अच्छा प्रॉफिट कमाती है क्योंकि आपने कई पर देखा होगा कि बॉक्स ऑफस कलक्षन ही देखी जाती है जातर जो मुवीज होती है उनकी दूसरा तरीका जिस्ट्रिबूर्शन के राइट को सेल कर देना यह डोमेस्टक ली भी होता है इंटरनेशनली भी होता है तो डिस्ट्रिबूटर्ट अच्छ प्रेटफर्म को सील कर दिया जाता है जिससे जो प्रेडियूसर होते है उनको आगे मौका मिलता है कि वह और प्रोफिट कमाए जो भी उन्हेंने मुवी बनाई है जिस मुवी में उन्हें पैसा लगाए है तीसरा तरीका है प्रोड़क्ट प्लेस्मेंट और ब्रेंट आप से अपने कई सारी मुवी उसमें देखा होगा कि प्रोड़क्ट चा जाते हैं या किसी प्रोड़क्ट का बारे में बात करते हैं फीचर करते हैं प्रोड़क्ट को अपने मुवी के अंदर तो जो कंपनी होती है जो ब्रैंट होती है वो फिल्म के प्रोडूसर को पैसा देती ह है कि हमारे प्रड़ेट को फिचर करो अपने इस मैवी में और उससे वह मुवी को पैसा देतें हैं एक और तरीका है म्यूजिक राइट्स को ने सेलख करके यह hell अमारे सिर्फम्इर सिर्फर करते हैं के थुरू एक सिगनिफेकंट योगदान देती है अपना box office collection में किसी भी मूवी के अब बीते सालों में जो streaming platforms है उन्होंने बहुत ज्यादा popularity गेन करी है और बॉलवड जो industry है इसका उन्होंने बहुत ज्यादा फाइदा उठाया इस trend का बहुत ज्यादा advantage लिया है और digital platforms का ये भी फाइदा है कि वह बहुत ज्यादा बड़े audience के साथ पहुच पाती है और जो पैसा कमाने को तरीका होता है पेपर भी होता है कई सारे मॉडलों होते हैं उनका पैसा कमाने का तरीका एड्स होते हैं ट्रेमिंग प्लेटफर्म पे रिलिस करना मुवीस को ज्यादा आसान होता बजायत थ्रेटर मिलिस करने के एक और तरीका है मुवीस को पैसा कमाने के लिए वह है satellite यानी जो भी करो सब्सक्राइब करो हमरे चैनल को और जब तक ज्यान करने मत बरूं